Atiq Ahmed shootout से जुड़ी हर दिन नया खुलासा हो रहा है। ऐसा लग रहा है कोई फिल्म चल रही है जो सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है। अभी और खुलासे होना बाकी हैं। अभी इस वक्त जो पुलिस की तलाश है वो सबसे ज़्यादा फोकस एक लेडी पर किया जा रहा है और वो है Lady Don, यानी अतीक अहमद की पत्नी shaista parveen. मैं आपको बताऊंगी कि shaista parveen की जो क्राइम कुंडली है वो क्या है, क्यों अपने पति के साथ कैसे उसने कंधे से कंधा मिलाया और उमेश पाल हत्याकांड में वो आरोपी है। उस पर आरोप है कि उसी ने ही साजिश रची थी। लेकिन इसे आयरनी कहेंगे या विडंबना कहेंगे कि जिस तरह से अतीक अहमद का शूटआउट हुआ है, ठीक उसी तरह से उमेश पाल की भी हत्या करवाई गई थी और हत्या का जो आरोप है वो shaista parveen और अतीक अहमद पर लगा था। हालांकि जिसने हत्या की वो उनका बेटा था जिसका एनकाउंटर हो चुका है, जिसका नाम असद था। अब shaista parveen कौन है? दरअसल जिस यूपी पुलिस के बारे में बात हो रही है, यूपी पुलिस के सामने ही अतीक अहमद का मर्डर हो जाता है। यही यूपी पुलिस के आ, सिपाही रहे शाइस्ता के पिता और प्रयागराज के रामपुर इलाके से ताल्लुक़ रखती है shaista parveen, जिस पर पचास हजार का इनाम घोषित है। अब तक शाइस्ता के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई है कि वो है कहाँ, क्योंकि तीन तीन लोगों के जनाजे हो चुके हैं, जिसमें अतीक शामिल है उसका पति, जिसमें उसका देवर अशरफ शामिल है और उसका बेटा असद जिसका एनकाउंटर हो चुका है। लेकिन उसके बाद भी उसकी एक झलक नहीं देख पाए लोग, यानी शाइस्ता का इंतजार यूपी पुलिस भी कर रही थी, अब तक वो गिरफ्त से बाहर है। अब शाइस्ता कहाँ है ये बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन पिछले छः साल से अतीक अहमद जो बंद था वो साबरमती जेल में बंद था और शाइस्ता लगातार संपर्क में थी। ये बताया जा रहा है एक 19 फरवरी का वीडियो भी सामने आया है जिसमें शाइस्ता पर आरोप था कि वो शूटर से मुलाकात उसने की थी, शूटर्स को एक एक लाख रुपए शाइस्ता ने ही दिए थे, ये भी आरोप उस पर लगा है। इसके अलावा शाइस्ता जो है वो पूरी प्लानिंग में शामिल थी उमेश पाल हत्याकांड की। एक और जो जानकारी निकलकर सामने आई है वो है शाइस्ता के बारे में कि शाइस्ता की चार बहनें हैं, दो भाई हैं और इसके अलावा ग्रेजुएशन की भी पढ़ाई की। इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी अपने पति के अपराध में लगातार वो साथी बनी रही और उसे सब जानकारी थी। ये भी जानकारी मिल रही है कि अतीक अहमद से भी साबरमती जेल में 11 अप्रैल को संपर्क shaista parveen ने किया था, लेकिन अभी ये Lady Don कहाँ है ये सबके जहन में सवाल बना हुआ है और पूरी पुलिस शिद्दत के साथ shaista parveen को तलाश कर रही है।